Chanakya I A S academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे Climate Change Performance Index दो हज़ार तेईस के बारे में, जो हाल ही में रिलीज किया गया है। हाल ही में जारी Climate Change Performance Index में भारत को आठवां स्थान मिला है और ये भारत के लिए बहुत ही सकारात्मक चीज़ है। भारत तिरसठ देशों की जारी रैंकिंग में यह स्थान हासिल कर पाया है। भारत को यह रैंकिंग उसके कम उत्सर्जन और नवीकरणीय ऊर्जा के बढ़ते उपयोग के आधार पर दी गई है। इस रैंकिंग को यूरोपियन यूनियन और उनसठ कंट्रीज़ के क्लाइमेट परफॉर्मेंस को ट्रैक करते हुए तैयार किया गया है। ये दुनिया में बानवे परसेंट से अधिक ग्रीन हाउस गैस इमिशन के लिए जिम्मेदार है। इस रैंकिंग में अमेरिका बावन, कनाडा अट्ठावन, रूस उनसठ और ईरान लास्ट तिरसठवीं पोजीशन पर है, जो परफॉर्मेंस में वेरी लो कैटेगरी में शामिल है। Climate Change Performance Index के बारे में अगर बात करें और इस रिपोर्ट के बारे में बात करें तो ये report German Watch New Climate Institute of Climate Action Network के द्वारा तैयार की गई है। यह रैंकिंग इस बात पर आधारित है कि ये देश दो हज़ार तीस तक अपने इमिशन को कम करने के लिए कितना बेहतर परफॉर्मेंस कर रहे हैं। इस रैंकिंग में पहले तीन स्थान पर कोई भी देश नहीं है, क्योंकि किसी भी देश ने समग्र रूप से उच्च रेटिंग प्राप्त करने के लिए सभी सूचकांक श्रेणियों में अच्छा प्रदर्शन नहीं किया है। इस रैंकिंग में डेनमार्क को चौथे स्थान पर रखा गया है। इसके बाद स्वीडन और चिली का स्थान आता है। चीन, जो ग्रीन हाउस गैसों का एक सबसे बड़ा उत्सर्जक है, इस वर्ष की सी सी पी आई रैंकिंग में तेरह स्थान गिरकर इक्यावनवें स्थान पर आ गया है। इस रैंकिंग में पहले तीन स्थान पर कोई भी देश नहीं है, क्योंकि किसी भी देश ने समग्र रूप से उच्च रेटिंग प्राप्त करने के लिए सभी सूचकांक श्रेणियों में अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। इस सूचकांक में रेटिंग टेबल पर अगर टॉप टेन कंट्रीज की बात करें तो जैसा कि मैं पहले भी कह चुकी हूं कि पहले तीन स्थान पर कोई भी देश नहीं है। चौथे स्थान पर डेनमार्क है, पांचवें स्थान पर स्वीडन है, छठी पोजीशन पे चिली, सातवें स्थान पे मोरक्को, आठवें स्थान पे भारत जिसका स्कोर सड़सठ पॉइंट तीन पाँच परसेंट है, नौवें स्थान पे एस्टोनिया, दसवें स्थान पे नॉर्वे है। इस रैंकिंग में भारत को आठवां स्थान मिलना एक बहुत ही पॉजिटिव साइन है क्लाइमेट के रूप में अगर देखा जाए तो। भारत ने ग्रीन हाउस इमिशन और ऊर्जा उपयोग श्रेणियों में उच्च रेटिंग प्राप्त की है, जबकि भारत को जलवायु नीति और नवीकरणीय ऊर्जा वर्गों में मध्यम रेटिंग दी गई है। भारत ने ग्रीन हाउस इमिशन को कम करने के कई अच्छे उपाय किए हैं और उन पर गंभीरता से अमल भी किया है, जिस कारण से भारत ने इस रैंकिंग में अच्छा प्रदर्शन किया है।
C C P I की पिछली रैंकिंग के बाद भारत ने नेशनल लेवल पर निर्धारित योगदान को अपडेट किया है। साथ ही भारत दो हज़ार सत्तर तक नेट जीरो इमिशन का लक्ष्य भी रखता है। भारत पेरिस समझौते के तहत ग्लोबल टेम्परेचर वृद्धि को दो डिग्री सेल्सियस से नीचे लाने और एक पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस तक सीमित करने की भी योजना बना रहा है। साथ ही भारत दो हज़ार पाँच के स्तर से दो हज़ार तीस तक अपने सकल घरेलू उत्पाद की उत्सर्जन तीव्रता को पैंतालीस प्रतिशत तक कम करने के लिए भी प्रतिबद्ध भी है। इन उपायों के आधार पर भारत ने क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में अच्छा प्रदर्शन किया है। अगर हम बात करें रैंकिंग में जी ट्वेंटी देशों का प्रदर्शन कैसा रहा, तो इंडेक्स में जी ट्वेंटी देशों की परफॉर्मेंस में भारत आठवें स्थान पे, यूनाइटेड किंगडम ग्यारहवें स्थान पे और जर्मनी सोलहवें स्थान पर है। केवल तीन यही देश हैं जो सी सी पी आई दो हज़ार तेईस में उच्च प्रदर्शन करने वालों में शामिल है। इसके अतिरिक्त बारह जी ट्वेंटी देशों की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है। ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन का पिचहत्तर प्रतिशत से अधिक उत्सर्जन जी ट्वेंटी के देश करते हैं। इसके आधार पर कह सकते हैं कि जी ट्वेंटी देशों की जिम्मेदारी और अधिक बढ़ जाती है। कनाडा, रशिया, दक्षिण कोरिया, सऊदी अरब जी ट्वेंटी के सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले देशों में शामिल हैं। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स के बारे में अगर बात की जाए तो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स वर्ष दो हज़ार पाँच से प्रतिवर्ष प्रकाशित किया जाता है। यह रैंकिंग जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए विभिन्न देशों द्वारा किए गए प्रयासों को ट्रैक करता है। इसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय जलवायु राजनीति में पारदर्शिता को बढ़ाना है, साथ ही जलवायु संरक्षण के प्रयासों और अलग-अलग देशों द्वारा की गई प्रगति की तुलना को प्रदर्शित करना है। इस इंडेक्स को German Watch New Climate Institute of Climate Action Network प्रति वर्ष प्रकाशित करते हैं। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.